पहले मैच के लिए RCB ने घोशित किया प्लेइंग 11 नई टीम के साथ उतरेगी कोहली की टीम नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका दवी आईपी टीवी के एक और नए वीडियो में दोस्तो जैसे की आईपील की तारीक अब आ चुकी है 9 अपरेल से पहला मुकाबला रोहिस सर्मा की मुंबा इंडियास और विराट कोली की रॉल चेलेंजर्स बैंगलोर की बीच खेला जाएगा तो ऐसे में दोस्तो RCB ने अपने पहले मैच के लिए प्लेइंग 11 घोशित कर दी है दोस्तो आपको बता दे पिछले सीजन के मुकाबले से इस बार RCB एक नई टीम के साथ उतर रही है क्योंकि उन्होंने अभी हाल ही में हुए आक्षन में कई बड़े खिलाडियों को महंगे दावों में खरे दे हैं उस खबर के बारे में भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जिसमें दूसरी खबर ये होगी IPL के तारिखों का एलान होती ही तिनेज सुपर स्किंग्स को लगा बड़ा जटका दोनी की प्लानिंग पर पानी फिरा जी हाँ दोस्तो आखिर CSK को क्या बड़ा जटका अचानक लगा है जिसकी वज़े से दोनी की अपने प्लेंग 11 बनाने में दिक्कत आ रही है इस खबर के बारे में भी बात करेंगे पूरी डिटेल से वहीं तीसरी खबर को जानना आपके लिए जरूरी है अगर आप IPL के फैन हैं और IPL देखना पसंद करते हैं तो इस खबर को भी जरूर देखिएगा तो तीसरी खबर ये होगी इस सीजन IPL में फैन को दिखेंगे ये 5 सबसे बड़े बदलाव जी हाँ दोस्तो इस बार IPL में 5 बड़े बदलाव किये गए हैं तो इस बड़लाव के बारे में भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे तो दोस्तो इन तीनों ही खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारे साथ अंध तक बरी रहिएगा वही अगर आप CSK को एक खतरनाग टीम मानते हो तो इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलेगा तो चलिए आपका ज़्यादा समयने लेती हुए इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो BCCI ने रविवार को IPL 2021 का सेडियोल जारी कर दिया है इस बार IPL भारत में ही होगा जबकि पिछली बार करोना की वज़े से लीग का आयोजन UAE में हुआ था IPL का अगाज 9 अप्रिल को चन्नई में होगा जहां डिफेंडिंग चैंपियन मुंबाइ निंस का रोयल चलेंजर्स बैंगलूर से सामना होगा दोस्तों भले ही IPL इस बार भारत में हो रही है लेकिन करोना की वज़े से कई बदलाओ भी हुए है जैसे इस बार फाइनल समेत सभी 60 मैच 6 सरों में ही खेले जाएंगे इससे एमदाबाद, बैंगलूरू, चन्नेई, डिली, मुंबई और कोलकाता सामिल है लिग स्टेज के 56 में से 40 मैच चन्नेई, मुंबई, कोलकाता और बैंगलूरूरूरूरू में खेले जाएंगे जबकि बाकी 16 में से 88 मैच दिली और एमदाबाद में होंगे वही फाइनल और प्ले आप भी एमदाबाद के नए बने नरिंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा दोस्तो आइपिल की इतिहास में पहली बार ऐसा होगा जब कोई भी टीम अपने घर में मैच नहीं खेलेगी सभी मुकाबले निट्रिल वेन्यू पर होंगे हर टीम के लिए अलग-अलग 4 जगा तै किये गए है इनी 4 सहरों में ही टीम अपने लिग स्टेज के सारे मैच खेलेगी वही कोरोना के चलते टूनामेंट बायो सिक्क्योर बवल में खेला जाएगा लिग स्टेज के दौरान हर एक टीम को सिर्फ तीन बार ही यात्रा करनी होगी यानि तीन बार ट्रैवल करके वो अपने सभी मैच पूरे कर लेंगी कुरोना वायरस की चलते लिग के सुरुवाती स्टेज में दर्शकों की स्टेडियम में एंट्री नहीं होगी अगर बाद में कुरोना की सिती में सुधार हुआ तो सरकार के साथ बैठक करके बिसेस्याई फैंस को इस्टेडियम में आने देने पर विचार करेगी वैसे पिछले साल UAE में भी विना दर्शकों के ही आईपेल मैच कर आए गये थे हलाकि भारत और इंग्लैंड की बीच टेश्ट सिरिस के दोरान इस्टेडियम में 50 फिजदी दर्शकों को आने की अनुमती दी गई थी लेकिन 25 मार्च से दोनों देशों के बीच पूर्डे में होने वाले वन डे सिरिस में फैंस नहीं होंगे वही दोस्तो इस बार 11 डबल हेडर यानि एक दिन में 2 मैच खेले जाएंगे छे टीमें दो पहर में 3-3 और बागी दो टीमें 2-2 मैच खेलेगी दो पहर के मैच साड़े 3 बजे से खेले जाएंगे और साम के मुकाबले साड़े 7 बजे से शूरू होंगे दिली कैपिटल्स और चिन्य सुपर किंग्स को डबल हेडर के तहाद दो-दो मैच दोपार में खेलने हैं इसके अलावा रॉयल चेलेंजर्स बैंगलूर, रोजिस्तान रॉयल, पंजाब किंग, सनाजर्स हैदरबाद, मुंबई इंडियंस और कोलकाता नाइट आडर्डर्स को तीन-तीन मैच दोपार में खेलने हैं तुनामेंट का पहला डबल हेडर 18 अप्रेल को होगा वही इस लिग का पहला मैच रॉयल चेलेंजर्स बैंगलूर और कोलकाता नाइट आडर्डर्स की बीच खेला जाएगा जबकि दूसरे मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स और पंजाब किंग्स आमने सामने होगी वही दोस्तों पहले मुकाबले के लिए RCB अपनी प्लेइंग 11 खोशित कर दी है पिछले साल IPL में रॉयल चेलेंजर्स बैंगलूर ने खराप प्रदर्शन का अंत करते हुए फ्ले आप में प्रवेश किया था हलाकि एलिमिनेटर मुकाबले में उसे संराजर्स हैदरबाद के हाथों हार का सामना करना पड़ा था विराट कोली के नेत्रित्तु में RCB टीम ने लगतार चार मुकाबले हारने के बाद भी फ्ले आप में कदम रखा था RCB ने IPL 2020 में अपने अभियान की शुरुआत संराजर्स हैदरबाद पर 10 रन की जीत के साथ की थी कुल मिला अगर देखें तो पिछले सीजन में RCB का परफॉर्मेंस मिला जुला कर ही रहा था अब 9 अप्रेल से IPL के 24 सीजन का अगाज हो रहा है Royal Challengers Bangalore ने अब तक कभी IPL खिताब नहीं जीता है ऐसे में विराट कोली और टीम की कोशिस होगी कि वहाँ IPL 2021 में इस सुखे को खत्म करे इस साल फ्रंचाइजी ने 10 खिलाडियों को रिलिस किया और 8 नए खिलाडी खरीदे उन्होंने सबसे जादा रुपए आर्डाउंडर, ग्लैन मैक्सविल और काइल जैमिशन पर खर्च किये जहां मैक्सविल को 14 करोड 25 लाक में खरीदा है तो वही काइल जैमिशन को 15 करोड रुपए में खरीद कर सभी को चौका दिया है वही 8 खिलाडियों के टीम में सामिल किये जाने से उनकी योजना में भी बड़ा बदलाव दिखाई देगा आईए एक नजर डालते हैं इस साल आर्चीवी की मजबूत प्लेइंग इलिवेंट पर दोस्तो ओपनरों के द्वारा औसत प्रदर्शन आर्चीवी की हार का एक बड़ा कारण है 2021 में वे उम्मीद करेंगे कि इस कमी को दूर किया जा सके T20 में औस्टेला के लिए ओपनिंग करते समय ग्लैन मैक्सवील ने सतक बनाया था लिहाजा इस पद के प्रबल दावेदार है मैक्सवील टीम के पास एबिडिवलेर्स बेश्ट फिनिसर है पिछले साल मद्यकरम में खेलते हुए मैक्सवील ने 13 मैचों में 108 रन बनाये थे वहाँ एक भी छक्का नहीं लगा पाए जबकि देवदत प्रडिकल ने 473 रन बनाये तो इस बार मैक्सवील और देवदत प्रडिकल आर्ट सीबी की पारी की शुरुआद करेंगे वही विराट कोली ने पारी की शुरुआद भी की है लेकिन इस साल वहाँ नमबर तीन पर ही बलेबाजी करेंगे 2020 में उनकी ओपनर की भूमिका सार्थक नहीं रही उनके बाद चौते नमबर पर एविडियो लियर्स बलेबाजी करने उतरेंगे वही दोस्तो इस बार RCB के पास बहुत से आलडाउंडर्स हैं वाशिंग्टन सुन्दर डैनियल क्रिष्चियन जुसे टीम ने 4 करोड 8 लाग में खरीदा है ये दोनों पांचवे और छटे इस्तान पर खेलेंगे वही गिनबाजी में युजिवेंदर चहल और वाशिंग्टन सुन्दर इस्पिन की भूमिका निवाएंगे जबकि तेज गिनबाजी में मुहम्मद सिराज और काईल जेमिसन पहले मैच में खेलेंगे तो दोस्तो आप कमेंट करके बताएं आपको RCB की टीम कैसी लगी वही दोस्तो आईपिल का एलान होती ही चन्ने सुपर किंग्स को बड़ा जटका लगा है धोनी की प्लानिंग पर पानी फिर गया है दोस्तो दुनिया के सबसे बड़ी ट्रिकेट लिग आईपिल के 24 सीजन का अगास 9 अपरेल से होगा रईवार को BCSI ने इसके सैड्यूल का एलान किया आईपिल के सैड्यूल की सबसे बड़ी और एहम बात ये है कि इस बार सभी टीमे दूसरे जगों पर अपनी मैच खेलेगी मतलब किसी टीम को घरेलू परिस्थितियों का फायदा नहीं मिलेगा आईपिल के सैड्यूल से चिन्यी सुपर किंग्स को बड़ा जटका लगने वाला है आईए बताते हैं कैसे चिन्यी सुपर किंग्स अपने मुकाबले मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर और कुलकाता में खेलेगी मतलग चिन्यी ने 14 में से 10 मैच उन जगों पर खेलने हैं जहां स्पिन के इनबाजों की एक नहीं चलती चिन्यी सुपर किंग्स ने आईपिल आउक्सन में अपनी टीम के स्पिन अटेक को और मजबूद बनाया था लेकिन दिल्ली में होने वाले चार मैचों के अलावा किसी और जगा उसे स्पिनर्स का कुछ खास फायदा नहीं मिलने वाला है मुंबई के वानखेडे इस्टेडियम बैंगलोर के चिन्ना स्वामी और कुलकाता की इनन गार्डन्स की पीचे स्पिनर्स के लिए इतनी मददकार नहीं है साथ में ग्राउंड भी छोटे हैं जिससे दोनी एंड कमपनी को बड़ा जटका लग सकता है चिन्ने ने इस बार हुए आक्सर में मोहिन अली, किशनरप्पा, गौतम के तौर पर दो एहम स्पिनर्स खरदे हैं अब IPL सेड्यूर के एलान के बाद दोनी इंड का इस्तमाल कैसे करेंगे ये देखने वाली बात होगी